हलो गाइस कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका आपके अपने चैनल चैलिश पीपी लाइग में मैं आपका अपना बंदा आशा करता है आप सब स्वास्त होंगे मस्त होंगे चुस्त होंगे तंदरुस्त होंगे खुश होंगे और सबसे वड़ी चीज अपनी फैमली और अप अगर हम अपने माता-पिता की अगर सेवा करेंगे तो जरूर भगवान हमको आशिरवाद देने के लिए तरसेंगे और हमारा सक्सेस का ग्राब दिन प्रति दिन यू जाएगा यह मेरा अपना अन्बो है जो लोग अपने माता-पिता का ध्यान बहुत अच्छे सा रखते हैं उनको इस भाई का बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस वीडियो में हम आपको टूविलर के सेग्मेंट में ले चल रहे हैं आपको बताने जा रहे हैं इस प्लेंडर की कीमत में आपको नए जनरेशन की गाड़ी मिलने वाली है उस गाड़ी ने 80-90 के दशक में कोहराम मच आ रख्था था उस कंपनी का राम बताने जो सब्सकार को बढ़ाने इसको दबाके भाई के चैनल उस सब्सकार कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे पुराने नए लोग कमेंट करना बिल्कुल भी न भूलिए और अब आप आप आपने इस भाई को जोईन भी कर सकते हैं जोईन इसी पर आज हमारा वीडियो होगा वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन अपने भाई का एक मोटो जरूर याद रखिएगा जब शुरूर जाईएगा तो क्रॉस कोश्चन जरूर कीजेगा क्योंकि गाड़ी कमायात की हिवेस्ट बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए त इस बाइक ने हीरो स्प्लेंडर बजाज प्लैटिना यामा आर एक्स हंडर जैसी बाइकों को भी पीछे छोड़ दिया है इस बाइक का इंजन बहुत ही पावरफुल है इस बाइक का लुग भी काफी जबरदस्त है अगर आप भी इस नई बाइक राजदूत को खरीदना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा से धोने वाला है आज हम आपको इस बाइक के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं आए जानते हैं कैसा होगा इस बाइक का इंजन और क्या होगी इसकी कीमत राजदूत बाइक के इंजन की बात करें तो इसके अंदर 125 CC का powerful engine दिया गया है जो की 20 PHP की power और 16 एनम का peak torque रोट पर generate करने में सक्षम है। इस बाइक का engine 5 speed gearbox के साथ हाता है। अगर हम इस बाइक की top speed की बात करें तो इसकी top speed 120 km प्रिति घंटा होने वाली है। इस बाइक का design बहुत ही आकरशक है। राजदूद बाइक के अंदर 12 लीटर का fuel tank दिया गया है। वहीं अगर हम राजदूद बाइक की mileage की बात करें तो ये बाइक एक लीटर पेट्रोल में 65 km mileage देने में सक्षम है। इस बाइक के अंदर anti-breaking locking system दिया गया है। इतना ही नहीं। इस बाइक में digital instrument console, digital trip meter, digital auto meter, USB charging port, Bluetooth connectivity जैसे कई advanced features से इसको नमाजा गया है। अगर गुप्त सुत्रों की माने तो नई बाइक अभी भारतिय मार्केट में launch नहीं हुई है। बाइक अगले साल 2025 में launch की जाएगी इस बाइक के दो model को launch करेगी। अभी इस बाइक के कीमत के बारे में कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन अगर गुप्त सुत्रो की माने तो इसकी शुरुवाती कीमत लग बग देड़ लाख रुपए से लेकर के एक लाख 75,000 रुपए एक शुरुप के आसपास तक हो सकती है। वाइस कैसी लगी ये नई 8090 की नई जनरेशन की बाइक। इस प्लेंडर की कीमत में आपको ये बाइक जरूर उपलब होग की स्प्लेंडर से मजबूत भी होगी। आपकी कह रहा है कमेंट सेक्शन में शेयर जरूर कीजएगा वीडियो के साल अगा जरूर बताएगा कमी जरूर बताएगा ताकि आपका ये भाई नेक्स्ट वीडियो में उस कमी को दूर कर सके और प्लीज गाईज आपसे आपका